नमस्कार साथियों, मैं विजय, आप सभी का अपने परिवार pradhit_classes पे बहुत बहुत स्वागत है। बीएसएफ के द्वारा दो पदों पे भर्तियाँ निकाली गई, उन दोनों के बारे में अपन डिटेल में जानेंगे। कब से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, कौन सा प्रोसेस होगा जिसके माध्यम से आप ये नौकरी पा सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के आज के नोटिफिकेशन की। तो बीएसएफ के द्वारा सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट पे ये भर्तियाँ निकली हैं। याद रखना इस बात को, नोटिफिकेशन 27 जुलाई को जारी किया जा चुका है। 27 जुलाई बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में एक तारीख आपको और बताने वाला हूँ, 25 अगस्त 2022। देखो इसका फॉर्म अभी स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन क्लोजिंग डेट पहले ही अनाउंस कर चुके हैं। इससे ये मतलब निकलता है कि ये भर्ती तय समय पे कंप्लीट होने वाली है। 25 अगस्त को ये भर्ती का फॉर्म क्लोज हो जाएगा। तो इस भर्ती का फॉर्म कब आने वाला है? नेक्स्ट वीक में भर्ती का फॉर्म आएगा। किसके द्वारा ये भर्ती करवाई जाएगी? बीएसएफ के द्वारा ये भर्ती करवाई जाने वाली है। अब देखते हैं कि इसका क्या प्रोसेस है, कौन-कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए है। तो याद रखिएगा कि नंबर ऑफ पोस्ट है, दो तरीके की पोस्ट है, जिनमें एक है स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, एक हेड कांस्टेबल की पोस्ट है। हेड कांस्टेबल की 312 है, स्टेनोग्राफर की 11 पोस्ट निकली गई है। अब क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायरमेंट है? क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना चाहिए, बारहवीं पास आपका सिंपल क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया आप सभी से। एज लिमिट की बात होती है तो सिंपल एज लिमिट यहाँ पे है 18 से 25 साल आपकी एज लिमिट मांगी गई है। और जिन कैटेगरी में एज की छूट दी जाती है उन कैटेगरी की छूट यहाँ पे भी मेंशन करी गई, ये भी आपको क्लियर होना। अब आगे बढ़ते हैं तो बीएसएफ रिक्रूटमेंट प्रोसेस, कौन से प्रोसेस के थ्रू आपका सिलेक्शन होने वाला है? तो यहाँ पे 5 प्रोसेस अपनाए जाएँगे। पहला आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, फिजिकल होगा। ये 5 इंपॉर्टेंट प्रोसेस आपको यहाँ पे आ, पार करने हैं। पहला सीबीटी की बात करते हैं। 2017 में ये भर्ती पहले निकली थी, उसके बाद डायरेक्ट 2022 में भर्ती आई है। 2017 में भर्ती ऑफलाइन हुई थी, अब की बार ये ऑनलाइन होने वाली है। यहाँ पे क्या चेंज आया है तो मैं आपको बताने वाला हूँ। जो सीबीटी 1 टेस्ट पेपर आपका होगा उसमें 5 सब्जेक्ट आएँगे। पाँचों सब्जेक्ट में आपका 20-20 मार्क्स का डिवाइडेशन किया गया है। टोटल आपके 100 क्वेश्चन बनेंगे पाँचों सब्जेक्ट के। 100 क्वेश्चन के लिए आपको 100 मिनट यहाँ पे दी जाएँगे। 100 मिनट में आपको 100 मार्क्स का पेपर सोल्व करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे है कि इसी पेपर के आधार पे आपकी मेरिट बनने वाली है। मेरिट इसी के आधार पे होगा, तो बाकी प्रोसेस के आधार पे क्या होगा, वो सब के सब आपका मेडिकल और फिजिकल आपका क्वालिफाई है, उनको सिर्फ आपको पास करना है, न कि आपका मेरिट में वहां पे मार्क्स जुड़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे आता है कि आ, स्किल टेस्ट में किस बात की रिक्वायरमेंट है या कौन-कौन सी चीज़ की जरूरत पड़ने वाली है। तो शॉर्ट हैंड यहाँ पे स्टेनोग्राफर की बात करते हैं, जिसमें आप सभी को सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि शॉर्ट हैंड क्या होता है कि किसी भी बात को कम शब्दों में लिखना शॉर्ट हैंड होता है। तो यहाँ पे 80 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में लिखने हैं और 10 मिनट दी जाएगी। दोनों में से कोई सा भी एक कर सकते हो। 80 मिनट पर यहाँ पे मिनट, यहाँ पे 80 वर्ड पर मिनट होगी ना।
आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, हिंदी में भी लिख सकते हैं। ये स्टेनोग्राफर की रिक्वायरमेंट है। दूसरी बात, यहाँ पे कंप्यूटर पे आपको ट्रांसलेशन करना है। हिंदी का समय अलग है और इंग्लिश का समय अलग है। हिंदी में आपको वही चीज़ पैंसठ मिनट में करनी है, इंग्लिश में वही मिनट आप, वही प्रोसेस आपको पचास मिनट में करना है। दूसरी यहाँ पे जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट निकली है उसमें टाइपिंग के बारे में बात करते हैं तो इंग्लिश में आपको 35 की स्पीड मांगी गई है, हिंदी में आपसे 30 की स्पीड मांगी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसके साथ में एक नोट और जोड़ा गया है कि आपको 10,500 KDPH की बात होती है कि मतलब एक घंटे में 10,500 की आपको दबाना है, प्रेस करना है, और हिंदी में 9000 आपको की दबाने हैं। ये बात आपको क्लियर होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, हेड मिनिस्टर के लिए आपसे टाइपिंग पूछा गया है, स्टेनोग्राफर के लिए शॉर्ट हैंड और ट्रांसलेशन पूछा गया है। ये दोनों बातें आपको अलग अलग समझनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे आता है कि फिजिकल मेजरमेंट में आपका क्या क्या पूछा जाएगा, ये क्या आपकी रिक्वायरमेंट है। हाइट है यहाँ पे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल की और फीमेल की 155 सेंटीमीटर। कुछ जगह हाइट का छूट दिया गया है, जैसे कि आपको मेल में एक सौ बासठ और फीमेल में 150। ये कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, मेघालय, जम्मू कश्मीर, जो हिल स्टेशन आपके आ, इंडिया में आते हैं, अपने इंडिया में आते हैं, वहाँ पे हाइट का रिलैक्सेशन दिया गया है। अब देखते हैं कि चेस्ट में क्या है कि सतहत्तर सेंटीमीटर आपका चेस्ट नॉर्मल होना चाहिए, जनरल और एससी की बात करते हैं, और एक्सपेंड करने के बाद बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। अब देखो एप्लीकेशन फीस, अगर ये फॉर्म आप अप्लाई करते हैं तो कितने पैसा आपका चार्ज कटेगा, सौ रुपये जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का कटने वाला, बाकी सबके लिए ये फॉर्म फ्री रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे आता है कि कौन कौन सी पोस्ट का एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। मिनिस्टर मिनिस्ट्रियल हेड कांस्टेबल के लिए 312 पोस्ट है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए यहाँ पे 11 पोस्ट है। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में यहाँ पे पे स्केल मैं आपको बताने वाला हूँ, उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ रहने वाला है, और हेड कांस्टेबल के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ आपका पे स्केल रहने वाला है, जो कि लेवल फोर में शामिल किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये vacancy है, जो साथी इस एज ग्रुप में आते हैं, क्वालिफिकेशन में आते हैं, सभी इस भर्ती की तैयारी करिए। और ये भर्ती तय समय पे होना है, क्योंकि आपने देखा होगा कि इस भर्ती का क्लोजिंग फॉर्म डेट पहले अनाउंस कर चुके हैं, ताकि किसी भी तरह की आपका कंफ्यूजन ना हो। और इस भर्ती का जहां पे फॉर्म अप्लाई होगा उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल कराऊंगा, वहां से डायरेक्ट आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तब तक अपनी तैयारी को बेहतर बनाते रहिए, लगातार पढ़िए, मेहनत करिए, और आप सभी से विदा लेते हैं। Thank you, जय हिंद, जय भारत।